नमस्कार मैं हूनीतु सिंग और आप देख रहे हैं ग्रेटर जमू वर्चुल बीजेपी के करमठ कारे करता श्री राजेश गुपता जी को आज यहाँ पर बीजेपी काराले में श्रधांजली दी जारी है आईए जानते हैं किसी दिर पांच वेल के बाद उनका भून आए सुगा पांच वेल को आता था इस तुमन को गास पृष्टा नाम से जना जाता है अब अर्टिंता पर्टिक्वेश से अब मेरा नवेदन हमारी बेहन पूर में उप महापोर और वर्तमान में स्कोक्स पर्सन पूरिमागी से रहा कि वो भी आएं चैन शक्तों में अपनी शदार्थी प्रेश करते हैं चोड़ी उमर में इसका मुझे लगता है अभी जीवन की शिरुवात हुई पूरा जीवन उन्होंने संगर्ष किया और पूरा संगर्ष करते हुए जिस मकाम पर वो पहुंचे एजन एमेले बहुत छोटी उमर में वो हमें छोड़ कर चलेगी मेरा साथ तो उमके साथ बहुत था क्योंकि पहले हम इकटे पार्षद बने फिर इकटे ही हम एमेले भी बने और मुझे लगता है कि इस तरह का साथ हम लोगों का रहा अंगेनित यादे हैं उनके साथ जोड़ी वे उनके परिवार के साथ जोड़ी वे अनुझे के साथ जोड़ी वे ऐसी यादे हैं कि जो मुझे लगता है कि हम कभी भी उनका जो समाज के प्रती उनका कर्तव्य था जो निष्था थी और संगटें के प्रती जो थी कई बार ह और मुझे लगता था कि बहुत ग्यान जो है वो समर्ण के बारे में रखते हैं, उनकी शती, उनका जो जाना और बहुत छोटी उमर में जाना, परिवार के लिए तो है है, लेकिन भारती जन्ता पार्टी का जो परिवार है, उसके लिए भी बहुत बड़ी शती है, हम लम आं मुझे लगता है हने माले समय के अंजर भी, और को हमेशा से हम इनी उनकी आदों को यच्छी आदों को हम पने संचो कर चुग है, उसको और के बारे में हम बात करते रहें, श्रदान जी देने हैं, श्रदान जी के साथ साथ इतने भी परहुता, बोले उनने सब ने उनके ज जिला जैक्षay है, चब जिला जैक्ष का धाय तो मिवारा है थे रज़ाजीजी तो इनके फोड्रा को गयना मले भी आते थे, वारा मले भी आते थे, फुबा वी आते थे, लाजेश जि इतनी तेंसिन लेती हो, इतना क्यों परिशान होती हैं, काम हो जाती हैं, आज मुझे यह समझह आती है कि आज ऐ जिलाजियक्स जब थानाद किस पर कार कितनी टेंशन होती और कियों और इसे उतरते थे आज मैं मसमूस करता हूं। जब भी मैं जब से मिद्युस बना हूं। और मैं मसमूस करता हूं क्या राजेश जी उपढ़ते थे वाकए ही यह जो जगह है जो जिला जैक्षी कुर्सी है जहां टेंशन होती ही होती है कारेकर्टा को जाबित करना प्रोडम्स के लिए बुलाना फिर उसकी चिंता करनी एक बार नहीं दस-दसबर फोन करने पड़ते हैं फिर जाके कहीं हमें कठे होते हैं और इसकी मसाल मैं हाल ही दो द अधेस साफ में रह अधेस है जो हमारे रजीर कुप्ता जींगे बरिसने एमले भी रहे हैं पार्सटर्स्अänder पूरा जीवन अपना संघर्श के आज उनका शर्दांजली सभार रखी देंव शर्दांजली JO पैर शर्दांजली धी उन्होंने कारकरतों में इतनी अपनी जगा बनाई हुई थी कि उनको बिकास पुश्च भी जब मुशहर के लोग उनको कहते थे मैंने भी उनके साथ काम किया है बहुत सारी कारकरतों ने जनने उनके साथ काम किया है उनकी जीवनी पे चर्चा भी जहां पे हुई है मुझे लगता है कि उनको कम समय मिला उनकी कोई इतनी उमर नहीं थी लेकर इस दुनिया में नहीं रहे लेकर उनके कियो हुए कारनमाँ को काम को कारकरताओं के साथ मिलना जुलना उसकी सभी पे चर्चा हुई शर्दांजली दी है भारतियंता पार्टी का भी धन्यवाद करता हूँ कि ऐसे कार करता जो अपने जीवन पार्टी के लिए दे देते हैं उनको सब्वजाद रखती है उनको अपने परिवार की तरह समझती है ये बड़ी बात है आज त्रिकूटा नगर में वैद वैशनुदत सवागार में राजेज जी को सर्दांजली दी जा रही है पूरा वाजबा परिवार जो है वो सर्दांजली में आज शामिल हुआ है तो राजेज जी एक करमड कारे करता भी थे और उनमें एक डेडिकेशन थी मैं जिला देख्श होने के नाते पे ये आज समझे सकता हूँ कि वो किस परकार बात करते थे और क्यूं रात को गैरा वज़े ये सुबाँ पांच बज़े उठकर कारे करता को फोन करते थे आज मेरी समय में आता है कि कारे करता को तियार करना प्रोग्राम के लिए और उसको बार बार बोलना ताकि वो बोलना जाए ऐसी डेडिकेशन थी उनमें और आज लगता है कि जमू इस में खासकर जितने कारे करता अब देख रहे हैं मैकसिम कारे करता जमू इस से आई हुए है लगता है कि जम्मूई इस्ट में जब वो MLA बने तो लोग उसे विकास पुर्स क्यों कहते थे क्यों उनकी इतनी बाते होती थी आज समझ आती है कि वाकी राजेश जी ने समाज के लिए कारेकरता के लिए काम किया है और कारेकरता भी आज भी उनको जाद करता है मैं अपने तरफ से और पूरे बाचपा परिवार की तरफ से राजेश जी को शरदाजली अरपत करता हूँ और उनके परिवार को ये कहता हूँ कि उनको बगवान उनको शांती दे उनको बगवान उनको इतनी शरदा दे कि वो इस सद्मे को सेयन कर सके और राजेज जी को बगवान अपने चर्णों में रखे हैं इसी में अपनी शर्दानजली की में इस बानी को बिश्राइब